नमस्कार दोस्तों, Geniz tecforall में आपका स्वागत है। SECURITY GUARD का 12वीं फेल बेटा, जिसने कॉलेज की पढ़ाई छोड़ दी, फिर मेहनत से बना करोड़ों का मालिक। जो लोग विपरीत परिस्थितियों से लड़कर आगे बढ़ना जानते हैं, वे जीवन में कठिन से कठिन लक्ष्य को भी पाने में सक्षम होते हैं। सुशील सिंह भी एक ऐसा ही उदाहरण है। आज सुशील को दुनिया करोड़पति टेक्नोप्रेन्योर और तीन सफल कंपनियों के मालिक के रूप में जानती है। एसएसआर टेकविजन, डीबाको और साइवा सिस्टम इंक इनकी कंपनियों में शामिल हैं, लेकिन उनके लिए यहां तक पहुँचने का रास्ता बहुत संघर्ष भरा था। उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले से ताल्लुक रखने वाले सुशील सिंह 12वीं में फेल हो गए थे। इसके बाद कॉलेज की पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी थी। उनका परिवार भी आर्थिक रूप से इतना मजबूत नहीं था कि वह कोई काम धंधा शुरू कर पाते। इसके बावजूद उन्होंने अपनी कड़ी मेहनत और दृढ़ संकल्प से अपने सपनों को साकार किया। मात्र ग्यारह हजार रुपये की मंथली सैलरी से अपने करियर की शुरुआत करने वाले सुशील सिंह की कमाई आज करोड़ों में है। उन्होंने टेक्नोप्रेन्योर के तौर पर अपनी पहचान बनाई है। वह तीन प्रॉफिट वाली कंपनियों के साथ ही एक एनजीओ के फाउंडर भी हैं। काम धंधा शुरू कर पाते। इसके बावजूद उन्होंने अपनी कड़ी मेहनत और दृढ़ संकल्प से अपने सपनों को साकार किया। मात्र ग्यारह हजार रुपये की मंथली सैलरी से अपने करियर की शुरुआत करने वाले सुशील सिंह की कमाई आज करोड़ों में है। उन्होंने टेक्नोप्रेन्योर के तौर पर अपनी पहचान बनाई है। वह तीन प्रॉफिट वाली कंपनियों के साथ ही एक एनजीओ के फाउंडर भी हैं। सुशील का परिवार रोजगार की तलाश में जौनपुर जिले के एक गाँव से मुंबई आ गया था। यहाँ वह डोंबिवली की बस्ती में एक चौल में रहते थे। उनके पिता एक बैंक में SECURITY GUARD थे और मां गृहिणी थीं। सुशील ने कल्याण डोंबिवली नगर निगम द्वारा संचालित एक स्कूल में अपनी दसवीं तक की पढ़ाई पूरी की। ये स्कूल कम आय वाले परिवारों के बच्चों के लिए चलाया जाता था, जहाँ हिंदी माध्यम में पढ़ाई होती थी। दसवीं क्लास तक सुशील का भी स्कूल में खूब मन लगता था। इसके बाद चीजें अचानक तेजी से बदल गईं। पढ़ाई से उनका मन हटने लगा। सुशील 12वीं क्लास में आकर फेल हो गए थे, लेकिन इसके अगले साल उन्होंने 12वीं की परीक्षा पास कर ली। स्कूली शिक्षा के बाद सुशील ने कंप्यूटर साइंस में ग्रेजुएशन की डिग्री के लिए इलाहाबाद विश्वविद्यालय में दाखिला लिया। उन्हें अपने मुख्य विषय को सीखने में मजा आ रहा था, लेकिन उनके प्रोफेसर उन्हें जो पढ़ा रहे थे उससे उनका मोहभंग होता गया। 2003 में सेकेंड ईयर में उन्होंने कॉलेज छोड़ दिया।
2015 में पॉलिटेक्निक कोर्स पूरा करने के बाद सुशील एंट्री लेवल टेलीकॉलर और सेल्स एग्जीक्यूटिव के रूप में एक कंपनी में काम करने लगे। उन्हें ग्यारह हजार रुपये महीने सैलरी मिलती थी। फिर शादी के बाद शुरू हुआ सफलता का सफर। नवंबर 2013 में सुशील पहली बार सरिता रावत सिंह से मिले। उन दिनों वह एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर के तौर पर काम कर रही थीं। एक दूसरे को जानने के बाद दोनों ने शादी कर ली। अगर ऐसा वीडियो चाहिए तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें।